नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ और ये जो है ये न्यूज़ सोर्स है झारखंड एडुमेंट के द्वारा है और ये खबर देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या है, 230 नंबर वाले पास और दो सौ बहत्तर वाले फेल, अब शुरू होगा भैया झारखंड में असली खेल, ठीक है। और तो इसमें जो जेपीएससी में धांधली जो हुई है उस पर ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इसको पूरा देखें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाले जितने भी एसएससी से संबंधित एग्ज़ाम्स की जानकारी हो या यूपीएससी से संबंधित एग्ज़ाम्स की जानकारी हो, जेपीएससी, बैंकिंग, ठीक है, इसके अलावा रेलवे, इन सारे जो एग्ज़ाम्स होते हैं इन सारे पदों पर उसकी जानकारी हमारे इस चैनल के द्वारा दी जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए देखते हैं क्या है इस पर धांधली पर, क्या इसमें कुछ खबर छपी है इस पेपर में, ये पेपर कटिंग है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी परीक्षा में 230 नंबर वाले पास और दो सौ बहत्तर वाले फेल, ये यहाँ पे कहा जा रहा है। और यहाँ पे रिपोर्ट में क्या है वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। आपको शायद दिखाई ना दे रहा हूँ लेकिन मैं आपको पढ़ के दिखा पढ़ के समझाता हूँ ये यहाँ पे क्या आखिर वास्तव में लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको पढ़ते हैं। लिखा हुआ सातवीं से दसवीं जेपीएससी पीटी परीक्षा में 230 नंबर वाले पास और दो सौ बहत्तर वाले फेल, यह कहना है छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो का और प्रवीण चौधरी का। आज मोराबादी बापू वाटिका में प्रेस कॉन्फ्रेंस में जेपीएससी परीक्षा फल में गड़बड़ी का सबूत पेश करते हुए उन्होंने कहा कि पीटी परीक्षा फल में महाघोटाला हुआ है। सेटिंग गेटिंग में फेल छात्रों को पास करा दिया गया, ठीक है। और लोहरदगा के क्रमवार उत्तीर्ण होने वाले सेंटर का उदाहरण उदाहरण देते हुए कहा कि कम नंबर लाने वाले छात्र कम नंबर लाने वाले छात्र को को पास कर दिया गया, जिसका roll number five two two three six eight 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 जो दो सौ तीस नंबर लाकर अर्थात 115 सवाल बनाकर पास हुआ है, जबकि इससे ज़्यादा नंबर लाने वाले roll number five two three double zero nine eight six है, जो दो सौ बहत्तर अर्थात 136 सवाल हल करके फेल हो गया। तो बिल्कुल इससे साफ जाहिर होता है कि जो जेपीएससी जो है वो बिल्कुल धांधली कर रही है, ठीक है। जहाँ तक सभी को सभी का कहना, और मैं भी इस धांधली के सपोर्ट में हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। जेपीएससी एक बहुत बड़ी संस्था है, ठीक है, इसमें बहुत बड़े-बड़े अधिकारियों का चयन होता है और बड़े-बड़े अधिकारियों का ही अगर धांधली हुआ तो वो भविष्य में देश का क्या करेंगे, ठीक है, गरीब का क्या वो ठीक ठीक करेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आगे क्या लिखा हुआ, उन्होंने कहा कि यह तो एक उदाहरण मात्र है, ऐसी अनेक गड़बड़ी है, ये तो सिर्फ एक उदाहरण है, बाकी बहुत सारी गड़बड़ी है। इसके अलावा दिव्यांगों के लिए क्षैतिज आरक्षण का पालन नहीं किया गया। आ, सैनिक कोटा, महिला कोटा का आरक्षण भी नहीं दिया गया। तीन तीन सेंटर में क्रमवार पास हो गए हैं। लगभग तीन ऐसा सेंटर निकला जिसमें क्रमवार रोल नंबर को पास किया गया, ठीक है। सेटिंग सेटिंग गेटिंग के कारण हाई हाई कट ऑफ गया है, ठीक है। इतना कट ऑफ नहीं जाना चाहिए था जितना गया। आयोग कट ऑफ जारी जारी करेगा तो और गड़बड़ी सामने आएगा, ठीक है। अभी तक कट ऑफ जारी होने के बाद छात्र नेताओं ने कहा कि एक नंबर से लगातार आंदोलन, एक नवंबर से लगातार आंदोलन जारी है। उन्होंने कहा कि सातवीं से दसवीं जेपीएससी बीटी परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत झारखंड के छात्र अपना जायज मांग को लेकर संवैधानिक तरीका तरीके से जेपीएससी मुख्यालय का घेराव के माध्यम से अपना अपना हक अधिकार का मांग कर रहे थे। उस दिन कार्यक्रम स्थल पर छात्रों के जायज मांग को समर्थन करने और छात्रों का हौसला बढ़ाने आए विनय सर के साथ जेपीएससी गेट जेपीएससी गेट के पास मौजूद एक महिला पुलिसकर्मी द्वारा अभद्र व्यवहार किया गया, गाली गलौज किया गया। यह घटना बहुत निंदनीय है। एक गुरुजी के साथ अभद्र व्यवहार से झारखंड के छात्र आक्रोशित हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मांग की कि दोषी पुलिसकर्मी को बर्खास्त किया जाए। छात्र नेताओं ने सरकार से सातवीं से दसवीं जेपीएससी परीक्षा को रद्द करने की मांग की है। बिल्कुल रद्द होना चाहिए, क्योंकि देखिए इस तरह का अगर लगातार क्रमवार अगर कोई पास हो रहा है, ठीक है, एक रोल नंबर के बाद दूसरा, इस तरह से अगर क्रमवार पास हो रहा है तो इससे क्या जाहिर होता है? इससे जाहिर होता है कि परीक्षा में जो लिया गया वहाँ उस जगह पे व्यवस्था ठीक नहीं था। सब एक दूसरे का चीटिंग कर रहे होंगे या कोई वहाँ पे होगा जो उनको क्वेश्चन आंसर बताता होगा या फिर उनको पहले से इन सारे सवालों के जवाब मालूम होंगे। तो इन सब पर बहुत कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, ठीक है, और जो भी सच है वो बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे छात्र हैं जो तीन साल, चार साल, पाँच साल, यहाँ तक कि दस दस सालों से जो है अपना मेहनत कर रहे थे जेपीएससी का परीक्षा निकालने में, लेकिन अंततः हुआ क्या उनके साथ? उनके साथ धोखा हुआ। तो इस, इसके लिए सभी आक्रोशित हैं, ठीक है। मैं भी इसमें काफ़ी ज़्यादा आक्रोशित हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे ऐसे हैं छात्र जो काफ़ी आर्थिक स्थिति, आर्थिक परिस्थिति जिनकी काफ़ी ख़राब है, तो अभी वो परीक्षा की तैयारी कर रहे थे कि उनका निकल जाए तो बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन ऐसा हो ही कैसे सकते हैं? यहाँ सेटिंग गेटिंग का बात हो रहा है, तो इन पर सरकार को ध्यान देना चाहिए, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी को ध्यान देना चाहिए कि सरकार पर अगर आप आए हैं तो आप इन पर कड़ी कार्रवाई कीजिए। लगातार कैसे कोई पास हो सकता है, ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। कोई भी एग्ज़ाम में ऐसा नहीं होता है जो जेपीएससी एग्ज़ाम में हुआ है। तो सरकार से हमारे द्वारा, हमारे चैनल ExaMania NotiBox के द्वारा अनुरोध है कि सरकार इस पर उचित कार्रवाई ले और जो भी इसमें दोषी है उनको कड़ी से कड़ी सज़ा दे। यहीं पे मैं अपने वीडियो को विश्राम करते हुए यहीं पे मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ, ठीक है। और साथ ही आने वाले जितने भी और भी कोई नोटिफिकेशन होंगे उसकी जानकारी मिलेगी। तो हमारे चैनल में अगर नए हैं तो दोबारा बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।